परियावरन का संद्रक्षन इस दौर की सबसे बड़ी जरूरत है इस दिसा में अभी ही आविशक कदम उठाने की जरूरत है वर्ना देर हो जाएगी और मानल सभ्यता का नास भी संभव है ये बातें अंतर राज के परियावरन दिवश्च के मौके पर आयोजित परियावरन जागुता कारिक्रम में बतोर मुख्या दिदी सिर्कत कर रहे गिरीडी के वन प्रमंडर पतादिकारी प्रवी सगरवाल ने कही करहरबारी के सरकारी स्कूल में वन परियावरन एवं जलवायू परिवर्दन विभाग के बैनर दले जीला परियावरन समीती द्वारा आयोजित इस कारिकरण में विसी स्टेथिती के रूप में जीला परियवरं समीती के सदस्य सहा लोजपा के अंतराश्ची महास्ची राजकुमार राज सामिल हुए जबकि कारिक्रम के अध्यस्ता वन प्रचेत पतादीकारी रभी कुमार सामिल हुए इस मौके पर सबसे पहले स्कूल परिसर में ही पौधार ओपन किया गया और उसकी सुरक्षा के लिए गैवियन लगा कर वन सुरक्षा समीती के सदस्य और इस्थानी ग्रामिनों को सुरक्षा की जिम्मेदारी सौपी गे इस मौके पर राज कुमार राज ने कहा कि पर्यावरन की सुरक्षा को लेकर आवेशक गंभीर कदम उठाने की आवेशकता है इसके लिए जरूरी है कि हम साल में स्रिफ एक पार ही नहीं बल्कि हमेशा ही पर्यावरन संड्रक्षन की दिसा में गंभीर प्रयास करते रहे जब भी मौका मिले खुद छायादार फलदार पेड़ लगाए और दूसरों को भी इसके लिए प्रोचसाहित करें कारिकरम को वन प्रचेत प्रदादिकारी रवी कुमार सहित अन्य वक्ताओं ने भी संबोधित किया इस मौके पर वन सुरक्षा समीती के सदश्यों के साथ सैक्रो ग्रामिन मौझूद थे पर्यावरन की सुरक्षा के संकल्प के साथ ही कारिकरम का समापन हुआ इस तरह से जो है और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पर्यावरन को संद्रचित करना कितना जरूरी है आज इतना टेंपरेटर का भी सुने थे कि 45-45 तक चला गिया यह क्यों हो रहा है इसलिए हो रहा है कि पेडों की कटाई अंधा धून हो रही है पेड़ लग नहीं रहे हैं जो बन विवाग लगाता है उसके अलावा पेड़ जो है आम लोगों में जागरूपता नहीं है पेड़ के प्रती तो इसी उद्देश से आज जो है बन परमंगर पदाधिकारी और बन परच्छत्र पदाधिकारी आप लोगों